हेलो एवरिवान वेल्कम बैक वाइज चैनल वंस अगेन तो इस प्लेइलिस्ट में हम लोग अब तक बाख कर चुके हैं छे विडियो एंड वहां पर हम लोग ने डिफरेंट डिफरेंट कंटेंडर के बारे में सीखने जा रहे ही यहां पर जिसका नाम में श्टैक और यह इ जहां पर आपको इस प्लेइलिस्ट के रिगार्टिंग जितने सारे कोड़ है वह सब आपको मिल जाएंगे उसके बाद करने के बाद हम लोग अब टॉपिक पर आएंगे जहां पर बात करेंगे की स्टैक क्या है उसके डेफिनिशन जान लेंगे उसका इंपॉर्टेंस दिख्षिव पे देखा जितने सारी आपको कंटेंडर यहां पर दिख रहे है। झाल को कुछ थील्क करेंगे तो यहां पर का कुषचन के नृट करेंगे तो यह लीड कोड का कुषचन करूंगा यह मैंने करेंगे इसके विडियो मैंने अल्री अप्लोड कर दिया है तो अगर आपको इस विडियो देखना है तो आपका आयो बिटन पर लिंक आ रहा होगा तो आप जाकर देख लेना ठीक है ओके तो यह बेसिकली आपको डॉक्स है जहां पर आपको जो इस प्लेलिस्ट के रिगार् आपको एक एक करके मिल जाएंगे तो मैंने इस तरीके का डिजाइन के बाद मैंने तयार कर दिया इसके बाद मुझे क्या करना इसम्पल अब श्टैक का हो जाएगा तो यहां पर श्टैक का आपका कंटेनर दिख जाएगा और कुछ नहीं होगा इसमें अभी कोई चेंजर जब अभी मुझे तो नहीं लगता क्यों बट जो भी चेंजर होगे तो आपको ज्यादा कोई दिखकत नहीं होगी ऐइंड एक तो सबसे पहले बात करते हैं सबसे पहले हमारा इजेंडर यह था कि अब सबसे पहले हमारे पास इसको मैं बोलता हूँ सिक्विंशल कंटेइनर थे हमारे को उपलब्द करा गया अब कंटेनर का काम ही क्या होता है तो डेटा को श्टोर करना है मुझे इन दसेंस की बकेट है मारे यह बाल्टी है समझाए सा तो बाल्टी में हम कुछ यह फ्लोट सिर्फ आप इता नहीं है जब आप श्टैक किसी भी स्टील के बारे में बात करते तो वहां पर डेटा टाइप जो होता वह फिक्स नहीं होता आपने श्टैक को डिकलेर किया इंट बगेरा से आप चाहों तो इंट यूज कर सकते हो अगर आपको जुरत पड़ी आप यहां पर कुछ और यूज कर सकते हो डबल यूज कर सकते हो तो यह आपको डेटा टाइप इसकली फिक्स नहीं होता ठीक है यह निकि आपको सारे श्टैक के जितने भी तरीके होंगे उन सब में सिर्फ इंठी यूज होगा ऐसा कुछ नहीं है वह खुब सूर्त ही है ठीक है तो हम यहां पर स्टैक में डेटा को स्टोर करते हैं आपको यह डिफरेंट क्या है हम भी तो अरे में डेटा को स्टोर करते है वेक्टर में डेटा को स्टोर करते है लिश्ट में भी तो डेटा को स्टोर करते है तो डिफरेंट क्या है इसकी यूज क्या बने किस तर लाश्ट इन फर्स्ट आउट लाश्ट इन फर्स्ट आउट ऐसा कंटेनर जहां पे जो अखरी में रखा गया डेटा वह उस पर और बागी दूसरी ओपरेशन काम नहीं करेंगे वह रिश्टिक्टेड है ठीक है कि आपको जब भी निकालना तो लाश्ट वाला आइटम ही नि रहेगा वो आउट होगा तो बहान निकालना है तो राइट तो यह आपको देखोगी तो एरे में फोला कोई दिक्कत नहीं आप लाश्ट पॉपबैट कर दो कोई प्रब्लम नहीं है अप प्रेंट से हटा दो बैक से हटा दो लीचट में भी आप ऐसा कुछ कर सकते हैं लेकिन stack में आपके पास क्या है कि आपके बाद श्ट्रिक्सन है आपको add भी करना है last आप front में add नहीं कर सकते हैं ठीक है आप stack को ऐसे देखोगे आप इस तरीके से देखो आपको याद होगा डॉक्टर के हम जाते हैं तो हम अगर सुई पढ़ रहा किसी को तो इस तरीके से कुछ होता है तो दवाई let's suppose यहां से आ रहा ना तो यहां से आ रहा है last और निकलेगा वी तो इधर से निकलेगा इस side से पहले तो एक का तो operation ही नहीं यह इंड कलूज है मैंने इसे को कर दिया है ठीक है तो इस से कुछ भी नहीं कोई operation नहीं होने वाला कुछ भी नहीं ना आना न जाना लेकिन इस end से इन होगा और आउट भी होगा बड़ जो आउट होगा थीक है वो last इन होगा जो जश्ट लाश्ट इन हुआ होगा वही सबसे पहले आउट होगा और इसका अगर आपको कुछ डेली लाइफ एक्जामपल देखना है ठीक है तो आपको इस तरीके से यह वाला एक्जामपल भी आप एक तरीके से लिख सकते हो आप देखते हो जैसे बुक के ऊपर आपने ऐसे बुक रख दिया ठीक है यह काफी लोगों को पता होगा इसके बारे में तो जहां भी ऐसा है कि आप नीचे का नहीं हटा सकते है अगर आपने नीचे का अपर का पूरा गिर जाग मेंस यह तो मतलब नहीं रहा ना तो आपको क्या है यह बता रहा है कि आपके पास कोई आपको लाश्ट से ऑपरेशन परफॉर्म करना है ठीक है डेली लाइफ में आप बीज से किताब खीच दो क्या होगा सारा किताब गिर जाएगा बट वह एक कंस्ट्रक्टिव नहीं रहा तो आपको इस तरीके से ऑपरेशन करना है ताकि वह रहे तो इंदाइट मिंस की लाश्ट से आपको आउट करना है ठीक है यह चीज हो गया अब इसका इंपोर्टेंस आपको जहां पर भी कुछ इस तरीके से दिखे कि जहां यह आपको बस याद रखना लीफ हो जहां पर आपको ऐसा देखे कि जो लाश्ट हमने जश्ट आइड किया है या जो मैं आइड केस आपके पास श्टाइक एक एफिसेंट सिंपल आपको डेटा स्ट्रक्चर बनने वाला और वहां पर आपको श्टाइक से काफी काम बहुत सिंपल तरीके सोगा ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होगा ठीक है अगर मैं आपको बताऊं कि श्टाइक जो है इंटरनली वेक्ट फाइल में लिखता हूँ क्योंकि अब यह तक हमने डिकलेटेशन के बारे में जादा बात नहीं क्या मैं आपको सिंपल में में रखता हूँ ठीक है और अगर आप कंट्रोल प्लेस करके राइट क्लिक करोगे तो आप यहां पर देखो सिक्वेंस इकल टू डीक्यू तो इंटरनली क्या हो रहा है आपके पास इंटरनली अच्टेक कर सकते हो तो यही चीज आपको जो काम पहले किया हुआ है उसको आप करने बैठोगे या आपके पास इस काम को करके आगे कश्टेप आ गया है वहां पर आप करके उसको यूज करोगे कौन सा जाधा सही होगा बहतर सही चीज है यह कि आपको यह सही होने वाला तो आपको करना ही है यह वाला यूज करना सिंपल आपको समझना है कि यह चीज implement इसके हो सकता है आप कभी रेस्ट में या आपको practice करनी है तो आप इसको ट्राइ कर सकते। सब्सक्राइब करने के लिए तो आप इस तरीके से यूज कर सकते हैं जैसे प्राक्टिस परपस या कहीं आपको इंटर्व्यू में ऐसा कुछ बोला जा रहा है कि ठीक है स्टाइब को अपना डिक्यू के तरफ से इंप्लिमेंट करके दिखाओ तो वह आप वहाँ पर करो जै और यहां पर सेकेंड पॉइंट यह है कि आपके पास ह्टल के तरफ से कौन-कौन से ऑप्रेशन इसमें दिए गया है तो इस ऑप्रेशन पर जाने के पहले हम लोग स्टैक का जो आपका सिंटैक्स होगा डिक्लेरेशन होगा यह हम लोग देख लेते हैं कूड में जाकर ओक तो हम लोग फाइल पर आ जाते हैं यहां पर आपको कुछ नहीं करना जैसे आप लिखते हो अगर आप वेक्टर को अर्टिकलेर करो तो वेक्टर आपने लिखा और यहां पर आपको डेटा टाइप देते हो इंट डालना है लॉंग डालना है फ्लॉर डालना है कुछ भी ठ ठीक है और यह बंद होता है ठीक है उसके बाद आप वेक्टर आप जो उस कंटेनर का जो नाम देना चाहते है तो आपने लेट सपोज डाल दिया कि चलो ठीक है कंटेन कॉंटर डाल दिया ठीक है उसी तरीके से यहां पर क्या होता है कि on declaration मैं बोल लूव्स थैक आपको लिखना है और यहां पर सींटेक्स अपको डबाद के भासें आपको ड्राइम अट इनर डालेक लिखनाल चाहां करके सब्सुम्तित सब्स बस यहां पर कोई इंपूर्ट बगेरा नहीं था तो आप रन करोंगे कुछ नहीं होगा यह सब को सभी है यह बोलोगी कि मैंने दिखाई एच्छे रिलेट करने के लिए चीजह सेम रहती यहां पर एयरे में यहां पर सिर्फ एक साइज यहां पर मांग लेता है वह यहां पर तो और पर में इस तरीके सा रहते हैं डिखाई है अगर आंं पर करती हैं पर प्रहा है इस जो ही ज्यादा अप्रेशन नहीं है अन्ट इसके जो ब्रेशन नामँ से ही ही कही ज्यादा Divina है क्योंकि मैंने बताया न, stack क्या है, stack ऐसा है, एक ऐसा डबा, pipe का एक, एक सीरा नीचे से ये बंद है, आपको उपर से या तो आना है, और यहीं से जो stop होगा उसको निकलना है, तो पहला तो एक, एक सीरा ही बंद कर दिया, आप इसको as a stack समझो, तो stack में क्या है, उपर का top element आ आपको, empty है के नहीं, यह एक boolean return करेगा, top element को return करेगा, हम लोग देखेंगे, इसका implementation में, तीसरा आपको, obviously, इसमें size के तो, size तो आपके पास हर container में होगा, ठीक है, और क्या operation है, यहाँ पर आपको add करना, अगर element, तो क्या होगा, post, और post में एक data, जो भी data आप आपने, आपको pop back या pop front क्यों नहीं है, तो आपको push back और post front वाला case नहीं होगा, simple push और pop, एक ही तरीके से होने वाला है, तो बस push और pop, ठीक है, तो यहाँ पर pop में कोई argument नहीं मांग रहा है, आपके पास stack.pop और यह क्या करेगा, आपको return नहीं करेगा, वो सिधा stack से, top का element जो होगा, return, sorry, आपको delete कर देगा, तो top, basically return करेगा element, return an element, इस से अच्छा है कि हम लोग syntax यहाँ पे इसको implement करने के, देखते, empty आपको बेसकली यह boolean है, आपको true और false बताएगा, बताएगा कि, stack आपका empty है या नहीं, size बेसकली size बताएगा, पूस आपको element को add करना, pop को remove करना, simple, एक एक करके हम लोग देख लेते हैं, मैं क्या करता हूँ, एक loop लगा देता हूँ, ठीक है, loop लगाता हूँ, int i equal to one, and i less than equal to five, मैं five element को, इसमें add करना चाहता हूँ, and add करने के लिए, क्या होगा, ht.pulse, write, तापके लिखा तो कहीं न कहीं, आपको operation यहां पर मिलिया, तो आप यहां पर करोगे, and i आपके पास end होने वाला, ठीक है, see out after adding element, अब हम यहां पर size ब्रिंट कर लेते हैं, तो इससे क्या होगा, हमारा size वाला जो operation है, वो भी check हो जाएगा, ठीक है, and see out is empty or not, तो ht.et, देख आपको यहां पर यह भी मिल जाएगा, ठीक है, तो हमने push कर दिया, size चेकल लिए, empty चेकल लिए, top element को में देखना है, एक बार में इसमें कुछ ज़्यादा नहीं है, top element is, ht.top होने बाला, तो हमने 4 का तो देख लिया, अब बचा पॉप, तो मैं क्या करता हूँ, ht.pop कर देता हूँ, and उसके बाद हम लोग इसी चीज़ को फिर check कर लेता है, लेकिन आपको एक चीज़ इसमें ध्यान रखना में बता दूँ, जब भी आप पॉप कर रहे हो, तो आपको पता होना चाहिए, कि element जो है, कहीं न कहीं, exist, at least one element जो है, exist कर रही है, तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है, ऐसा नहीं हो कि stack empty और आपने पॉप कर दिया, तो आपको वहाँ पर error आएगा, हम लोग उसको भी देखेंगे, पहले इसको जड़ा run कर लेते हैं, expected क्या करूंगा मैं, expect मैं यह कर रहा हूँ कि हमने add किया है क्या, यह container था, अब देखते हैं इसको, हमने बोला, एक, दो, तीन, चार, पांच, ऐसे line में खड़े हो, और आजाओ, एक आया, आया, नीचे चला गया, ठीक है, उसके बाद दो आया, दो इसके उपर आएगा, अब क्योंकि, option ही नहीं एक ऐसे आया, बंद कर लिया, इसने gate, दो आया, इसने gate अंदस बंद कर लिया, तीन है, यहा के ऐसे बंद कर लिया, चारा ही, यहाँ पर यह बंद कर लिया, अब इसके बाद पांच आया, पांच ही यहाँ पर इसने बंद कर लिया, ऐसे, तो अगर मैं टॉप की बात करना हूँ, तो टॉप पे expected होगा मेरा, five, right, size पे भी बात करें, five before pop, और अगर मैं empty की बात करना हूँ, तो जाहिर से बात होँ, आप पे false आना चाहिए, false means 0, ठीक है, तो यह है, और after pop, अगर हम pop की बात कर लिते हैं, पहले pop कर लिया हमने, तो क्या होगा, pop में यह वाला element आपका निकल जाएगा, निकल जाने के बात क्या होगा, top आपका बन ज 0, means नहीं है, top element is 5, ठीक है, after adding element 4, तो यहाँ पे आपको यहाँ पे, after adding नहीं, यहाँ पे मैं, चलू ठीक, रहने देते हैं इसको, यह मैं कर देता हूँ, कि pop operation performed, pop operation performed, ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा gap दे देते हैं, अब इसको आप जब run करोगे, सीम, बस differentiate मैंने क्या, ht. कोई गलती, अच्छा, okay, semicolon miss है, clear, और इसको थोड़ा समय, अब ठीक है, तो 505, 404, expected है, लेकिन क्या करूँ मैं, कि अगर मैंने यहाँ पे, कुछ add करने के पहले ही, मैंने कर दिया, ht. चलो, इसको ऐसा रखते हैं, इसको मैं पूरा को करता हूँ पहले comment, यह तो ठीक है, यह कर देता हूँ, comment, या मैं ht. top check कर रहा हूँ, ठीक है, top element, अब देखो यह क्या करेगा, क्योंकि top पे कुछ है नहीं, ठीक है, तो आप देखो क्या होगा, I think error आने वाला होगा, ht.pop, yes, got stuck, तो अगर आपने इसके जगा पे check है, ht.pop, तो हमेश आपको दियान रखना है, कि जहां पे आप top को यूज कर रहो हो, या pop को यूज कर रहो, तो कहीं न कहीं at least एक element होना चाहिए, आप किसको निकाल रहो, या किसको check कर रहो, अगर element ही नहीं है, तो क्या होगा, या देखो, permission denied, तो यह आपको कहीं न कहीं आने वाला है, ठीक है तो इस चीज़ का आपको दियान रखना है, तो इस तरीके अगर आपको यूज कहीं पर करना और आपको पता नहीं कि क्या है, तो आप ऐसे यूज कर सकते हो, इफ, एस्टी.size, कहीं न कहीं इसका size है, तब हम कर सकते हैं इसको, cout, ht.top, या ht.pop, जो भी आपको, यूज के इसकी हिसाब से आपको required होगा, right, कुछ इस तरीके साबका exist, safe zone में आपका जो है, वो काम होने वाला है, ठीक है, right, तो अगर हम मैं इसकी बात करूँ, तो अब देखो, कुछ नहीं है, कोई problem नहीं है, कोई error नहीं है, ठीक है, okay, तो हमने finally, 5 जो operation मुझे, आपको बताना था तो वो हमने बात कर लिया, implementation देख लिया, उसके different issues कैसे, क्या आपको ध्यान में रखना वो देख लिया, अब हमारा last है कि एक lead quote question जो मैं आपको बोला था, कि discuss करेंगे, तो ये है valid parenthesis, ये easy question है, आप लोग easy question क्यों pick किया, मैं just आपको समझाना चारा हूँ, इस video को मुझे ल इसका हम लोग code पर review, एक बार ऐसे देख लेंगे बस, ज्यादे discuss नहीं करेंगे, तो यहाँ पर क्या बोलना कि string है आपके पास, जिसमें इन 6 character में से ही कोई, इन 6 character का ही combination है, तो इसके अलाबा कोई और नहीं है, possibility हर एक आयत character पर आपको इन 6 में से कोई 1 की होनी की है, ठीक means, यह equal के साथ, जब भी close होगा, तो यह ऐसे close होगा, ऐसे नहीं कि आपने इस ब्रैकेट से आपने close कर देए इस ब्रैकेट से, यह valid नहीं है, यह valid है, ठीक है, तो आपको पता है कि valid parenthesis क्या है, तो अब देखो, यहाँ पर requirement आप कैसे कोई, कि यह stack की है कि नहीं, तो जो भी अभी तक पीछे जितना भी आपका जो है, वो हुआ होगा, ठीक है, यह जो भी हुआ होगा, जितने भी bracket है, उनसे भी मुझे कोई लेना देना नहीं है, current bracket जो आने वाला है, अगर वो close bracket है, इन तीनों में से कोई एक category का है, तो मुझे देखना है कि यह close आ रहा है, तो क्य इसके पहले जो open था, ठीक है, जो open था और जो अभी भी open अ, still open है, still open है, still open का मैं बोलूँगा, last वाला, यह सब still अभी open है, ठीक है, तो यह last वाला कौन है, बड़ी bracket जिसको हम लोग बोलते हैं, यह वाली bracket है, और यह bracket के साथ इसको close होना है, अगर यह ना कि कोई और आ ग तो मुझे क्या करना है, यहां पर हमेसा top वाले को देखना, अगर इसके साथ ही आ रहा है, तो हम इसको pop कर देंगे, यह इसके साथ मिनुस कंबाइन हो गया, और इसका काम खतम हो गया, अब इसके लिए फिर चेक करेंगे, तो आपको कहने कहीं, आप देखो तो यह ऐसे आइड होता चला जाएगा, ऐसा पलेट पे पलेट आप रखते चले गए, बुक पे बुक आपने रखते चले गए ऐसा, तो यह के सोने वाला, और जहां भी ऐसा दीखे, आपको फटैक्सिया यूज़ कर देना है, यह बिलकुल आपको हमेसा सही जाएगा, ठीक है, कभी हमेसा भी हो सकता, मैं यह से नहीं बूलूँगा कि 100% आपको स्टैक हमेसा यूज़ हो जाएगा, श्टेटमेंट पर डिपेंड करता है, लॉजिक पर डिपेंड करता है, तो यहां लॉजिक सिंपल आपको बता रहा है, कि मुझे हर बड़ टॉप एलमेंट को हटाना है, य यहां पर मैं आपको दिखा दूँ कि किस तरीके समने स्टैक का यूज़ किया है, तो यहां पर स्टैक को डिकलेर कर लिया, और आपके रिक्वार्मेंट के हिसाफ से फ्लैग जो भी आपको रखना होगा, ठीक है, और जब भी यह कोई ओपन ब्रैकेट आ रहा है, ठीक है, अगर बात नहीं, ओपन का तो अल्रेटी ठीक है, वो सही है, आने दोस को, आने दिया मैंने पुस्ट कर दिया, लेकिन जब भी, अब ओपन नहीं मिन्स क्लोज है, अब क्लोज है, ठीक है, क्लोज ब्रैकेट अ स्ट्रिंग में आई है, तो मैंने क्या बोला था, कि अभी भी पॉप अपरेशन या टॉप अपरेशन मुझे चेक करना है, तो कहीं न कहीं मुझे पता करना पड़ेगा, कि साइज इसका ग्रेटर दन जीरो है की नहीं, अगर डबा खाली है, तो आप उसमें हाट डाल की निकाल लोगी, तो क्या निकलेगा, कुछ नहीं, तो वो आपको देगा error, इसलिए इस statement का होना बहुत जरूरी है, तो st.size मुझे पहले, size को बता देगा, अगर 0 से ज्यादा ना रहा, तो यहीं पर आपका, जो भी आपका required logic होगा, उसकी हिसाब से यहाँ पर written, लिखेंगे आप लोग, और अगर size है, तो हमारे logic की हिसाब से फिर यहाँ पर change जाएगा, ठीक है, तो मैं इस question को discussion ही किया हूँ, इस video में, हम लोगों ने stack का कैसे use किया question में, और क्या आपको ध्यान रखना है, इस question में, बारे की क्या आपको रखना चाहिए ध्यान में, उस चीज़ का बैस मैं हमने यहाँ पर discussion किया, ठीक है, तो इस video में इतना ही रखते हैं, इस playlist को आप चाहो तो save कर सकते हो, नीचे description box में, इस playlist का link, binary magic.in वाले site का link, आपको सब कुछ मिल जाएगा, तो आप जो भी चाहो, ठीक है, आप bookmark करके हमें सच चीज़ों कर रखना, कोई daughter है, किसी भी तरीके का suggestion है, यहाँ पर भी suggestion पेज आइड करने वाला हो हम चीजों को करते हैं, and best way में करना चाहते हैं, ऐसा नहीं कि कहिसे भी कर दो, आप देखोगी, यह video आने में काफी दिन लग गया, previous video and इस video में काफी देख, 12 दिनों का समय है, ठीक है, तो कहीं न कहीं मैं इस page के लिए थोड़ा सा भी जी था, and इस चीजों को मैंने finalize करके उसके बाद सोचा कि अब आगे continue करेंगे, इसको साथ में भी updated करते रहेंगे, तो यहाँ पर आपको basic हर एक container के हिसाब से questions जो होगा, मैंने video भी embed कर दिया, थोड़ा सा logic आपको, मैं थोड़ी सी simple जानकारी जहब हो दे दूँगा, जो की required होगा आपको, I think अगर आपको नह आपको आपको आपको